Hello students, we are going to continue relations and functions chapter. Types of function पढ़ने वाले हैं आज. पिछले lecture में हमने function क्या होता है ये cover किया था. आज types में देखिए, first type पढ़ने वाले हैं, onto function. onto function क्या होता है, बड़े ध्यान से समझिएगा. सबसे पहले, definition देखिए. function f from x to y is said to be onto और surjective. यानि कि onto function का दूसरा नाम क्या है? surjective भी बोलते हैं. if and only if each element in y is the image of at least one element in x. ये देखिए diagram में, एक तरफ x, एक तरफ y. ठीक है? ये function कौन सा है? जैसा हमने पिछले lecture में सीखा था, y is equal to fx. कहता, y set का हर element, किसी ना किसी x के element की image जरूर होना चाहिए. तब function onto होता है. मतलब क्या हुआ? मतलब ये कि ये जो y set में elements है ना, ये elements, कोई भी आपको खाली नजर नहीं आना चाहिए. अगर एक तरीके से समझे तो. यानि कि y set के जितने भी elements हैं, वो किसी ना किसी x के element के साथ related होने चाहिए. यानि कि कोई ना कोई जो y के element है, किसी ना किसी x के element की image होने चाहिए. ठीक है? तो याद कैसे रहेगा? यहाँ पर आपका कोई भी element खाली ना मिले बस. यानि कि अगर यहाँ पर एक ओर होता, और वो किसी की image ना होता, तो फिर ये on to नहीं होना था. ये क्या बन जाता? फिर into बन जाता. तो जो function on to नहीं होता, वो क्या होता है? into होता है. तो मैं इसको यहाँ से हटा रहा हूँ. और हमने क्या समझना है और क्या याद रखना है? कि अगर सारे elements y के, किसी ना किसी element की image है, तो मतलब function क्या है जी? on to function है. Right? Let's move ahead. Next देखिए, one one function. A function f from x to y is said to be one one or injective. अब देखिए, one one का दूसरा नाम injective याद रखना है. If and only if different elements of x have different images in y. यह देखिए, x के अलग-अलग element a, b और c लिए. सब के अपने अलग-अंसर है. जब एक, एक के साथ connected हो, तो ऐसे function को क्या बोलते हैं? one one function बोलते हैं. तो अब ध्यान क्या रखना है? यहाँ पर देखिए, एक s खाली छोड़ रखा है. यानि कि y के सारे elements, image नहीं है ना? तो यह one one जरूर है, क्योंकि एक का एक के साथ relation है. लेकिन यह on to नहीं है. यह क्या है? into हो गया फिर, क्योंकि इसमें एक खाली पड़ा है. तो यह one one function जिसमें correspondence या फिर इसका दूसरा नाम देखिए, bijective. अब समझना इसको, मैं इसकी diagram उपर ही cover कर रहा हूँ. bijective क्या होता है? जो one one भी हो, on to भी हो. क्या हो? यहाँ पर लिख देते हैं, जो one one भी हो, और on to भी हो. अब देखो यह example one one की तो है, लेकिन on to नहीं हो रहा ना, तो यहाँ पर एक element मैं और बना रहा हूँ, example के लिए, यह do, do,s. तो अब देखो, यह one one भी है, साथ में अब y के सारे elements भी cover हो रहे हैं, तो यानि कि यह on to भी हो गया, तो यह जो diagram है, यह diagram किसकी हो गई है? one one correspondence की. तो यह ध्यान रखना है, अभी तक हमने तीन चीज़ें पड़ी, क्या-क्या पड़ा जी, on to पड़ा, दूसरा one one पड़ा हमने, और तीसरा one one correspondence, यानि कि by objective क्या होता है, यह पड़ा हमने, यह तीन चीज़ें हमने clear करनी है, और इसके अलावा, एक चीज़ और ध्यान रखनी है, आपको अभी cover करके दिखा रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा, यह concept बहुत important भी है, interesting भी है, समझ भी आना चाहिए, यह देखो, मैं एक diagram बना रहा हूँ यहाँ यहाँ पर, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, मैंने यहाँ पर चार element लिये, A, B, C, D, और इधर दो ले लिये, मान लिजी एक P ले लिया, एक Q ले लिया, ठीक है, और इधर से देखो, मान लो, let's suppose, A is connected with Q, B is connected with P, और C is connected with Q, D भी मान लो Q के साथ connected है, ठीक है जी, इस तरह से, यह connection है सारे, अब देखो, यह कौन सा case है, यह one-one तो नहीं है न, on-to है, on-to तो है, क्योंकि right side में, जो Y के elements हैं, वो किसी ना किसी के image बहुत हैं, तो on-to तो हो गया, अब one-one नहीं है, तो यह क्या है जी, many-one है, यह समझे न ध्यान से, many-one और on-to यह दोनों है, many मतलब, यहां के कई elements, इधर एक के साथ connected है, जैसे A, C और D, यहां पर Q से connected है, तो many यहां पर, one यहां पर, तो many-one और साथ में क्या है, on-to, यानि एक में ही many-one भी है, और साथ में on-to भी है, अब जुरूरी नहीं कि, on-to हो हमेशा जब many-one हो, ऐसा भी हो सकता था, यह देखिए, मालनों यहां पर, A, B, C, 3 है, यहां पर एक P है मेरे पास, और एक Q है, मालनों दो ले लेते हैं, एक P, एक Q, यह तीनों ही P के साथ, connected है मालनों, तो बन गया न, many-one, लेकिन on-to नहीं है, फिर यह कौन सा है, into है, यानि कि many-one into का case हो गया, तो यह छोटी-छोटी चीजे हैं, जो आपने याद रखनी है, आगे अगने next lecture में, हम exercise शुरू करेंगे, जिसमें one-one या फिर on-to, प्रूव करना सीखेंगे, आज इतना याद रखिए कि one-one क्या होता है, on-to क्या होता है, many-one on-to क्या होता है, many-one into क्या होता है, या फिर one-one correspondence क्या होता है, I hope आपको lecture आज का समझ आया होगा, तो next lecture में continue करेंगे, thank you so much.